पाकिस्तान पाकिस्तान Pakistan Ki Maala हमेशा जपने वालों को और भारत के किसी भी कोने को पाकिस्तान कहलाने वालों के ज़बान पर सुप्रीम कोर्ट ने लगाया ताला। दरअसल आप सभी को मालूम है कि आज भारत देश में कुछ पार्टियों के नफरती नेता और कुछ संगठन के लोग हिंदू मुसलमानों को बांटने की सियासत कर रहे हैं। जिन इलाकों में हिंदू आबादी ज़्यादा है उस इलाके को हिंदुस्तान कह रहे हैं और जहां मुस्लिम आबादी ज़्यादा है उस इलाके को पाकिस्तान कहते हैं, जबकि ये सरासर गलत है। देश को बांटने की, हिंदू मुसलमानों को बांटने की ये गंदी साजिश है। स्क्रीन पर जो आप तस्वीरें आप देख रहे हैं, इन नेताओं को आप जानते ही होंगे, जिनके ज़बान पर सबसे ज़्यादा अपने भगवान का नाम नहीं आता होगा जितना ये पाकिस्तान का Maala जपते हैं। मुस्लिम इलाकों को पाकिस्तान कहते हैं, मुसलमानों को पाकिस्तान भेजने की बात करते हैं, हमेशा नफरत डालने का काम किया जाता है। ये नफरत तो देखो अब कहाँ पहुंच गई है। कर्नाटक के हाईकोर्ट justice v srishananda ने एक मकान किराए के तनाज़े की सुनवाई के दौरान जस्टिस शीर्षानंद ने रोड सेफ्टी पर बात करते हुए कहा, आप मैसूर रोड के फ्लाईओवर की तरफ जाएं, हर ऑटो रिक्शा में 10 लोग होते हैं। बाजार से गोरीपालिया तक मैसूर फ्लाईओवर पाकिस्तान में है, हिंदुस्तान में नहीं कहा था। और एक मामले में एक महिला वकील से कहा था कि आप अपने क्लाइंट के बारे में काफ़ी मालूमात रखती हैं, क्या आप बता सकती हैं इसने कौन सी कलर की चड्डी पहनी है। इनके इस तरह के बयानों पर इनके वीडियो सोशल मीडिया में वायरल हो गए और लोग तनकीद करने लगे। तो फिर खुद सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो करके खुद नोटिस लेते हुए कहा कि ऐसी जबान नाकाबिले बर्दाश्त है। जब सुप्रीम कोर्ट ने खुद नोटिस लिया तो जज साहब ने माफ़ी मांगी और कहा कि आगे से ऐसी गलती दोबारा नहीं करूंगा। जब जज साहब ने माफ़ी मांग ली है तो अब इस केस को आगे नहीं बढ़ाया गया। और इसी मामले में chief justice of India dy chandrachud के नेतृत्व में 5 जजों की बेंच ने कहा कि आप हिंदुस्तान के किसी भी कोने को पाकिस्तान नहीं कह सकते। ये देश की बुनियादी इलाके की एकता और अखंडता के खिलाफ है, चाहे वो कोई जज हो या कोई राजनेता या कोई संगठन का कार्यकर्ता, या कोई भी देश का नागरिक भारत के किसी भी हिस्से को पाकिस्तान नहीं कह सकता। ऐसा कहने वालों पर अब सख्त से सख्त कार्रवाई हो सकती है। इसी तरह बीजेपी एमएलए बसनगौड़ा पाटिल ने अपने एक बयान में कांग्रेस मंत्री दिनेश गुंडूराव के घर में आधा पाकिस्तान है कहा था, जिस पर दिनेश गुंडूराव की बीवी तबस्सुम ने कर्नाटका हाईकोर्ट में डिफेमेशन केस दाखिल किया था, जिस पर बसनगौड़ा पाटिल ने तबस्सुम की अर्जी पर रोक लगाने की अर्जी दाखिल की थी। इस पर जज साहब ने सख्त फटकार लगाते हुए सुनवाई को आगे बढ़ाया है। इस मामले में भी आदेश आना बाकी है। हम तो नफरत बांटने वालों से यही कहेंगे, Pakistan Ki Maala जपना बंद करके अपने भगवान की माला जपना शुरू कीजिए, जिससे शायद आपके कुछ तो पाप कम होंगे। तो देखते रहिए आपका अपना B News Nation, Haq Ki Awaz। मैं हूं शकील अहमद बागमारे।